मेरे बच्चों, संस्कृत की इस कक्षा में आप सबका स्वागत है। आज हम पत्र लेखन के बारे में पढ़ेंगे। पिछली कक्षाओं में आप पत्र लेखन के बारे में पढ़ चुके हैं कि इसकी क्या आवश्यकता होती है, पत्र लेखन किस काम आता है इत्यादि। चलिए बात करते हैं सबसे पहले ये पत्र है संस्कृत के विषय में कि संस्कृत के बारे में लिखना है अपने मित्र को पत्र। यहाँ लिखा हुआ है, लिखे हुए इस पत्र को आपने भरना है दिए हुए शब्दों की सहायता से कि संस्कृत भाषा के महत्व का वर्णन करते हुए अपने मित्र के प्रति लिखे हुए पत्र को मंजूषा में दिए गए शब्दों से पूरा करें। तो ये तो हो गया हमारा प्रश्न। अब चलते हैं इसके साथ साथ मंजूषा में हमें क्या शब्द दे रखे हैं, पहले उनको पढ़ेंगे। पहला है अध्ययनम, अध्ययन, ठीक है, पढ़ना। प्रणामान, आदरार्थ बहुवचन, प्रणाम करना। संस्कृतस्य, संस्कृत काके की संबंध है। विज्ञान संबंधी ना, विज्ञान से संबंधित। संस्कृत विषय, संस्कृत के बारे में। शब्दकोश, शब्दकोश, वोकेबलरी। प्राचीनतमा, प्राचीन, पुरानी, आकारांत स्त्रीलिंग है ना। कुशलम, कुशल। विशालम, विशाल। स्वपुस्तके, अपनी पुस्तक में। तो सबसे पहले जहां से पत्र भेजा गया है उस जगह का नाम, और उस जगह में होती है पंचमी विभक्ति। तो सबसे पहले ऊपर लिखा है परीक्षा भवनात्, यानी कि परीक्षा भवन से, ठीक है। कहाँ से भेजा गया पत्र ये? परीक्षा के भवन से। तो जहां से पत्र भेजा गया वहां पंचमी विभक्ति लगी हुई यहाँ पे परीक्षा भवनात् में, और अंत में जगह का नाम, उसके बाद तिथि आती है हमारे पास, फिर व्यक्ति का नाम आता है जिसके लिए हम भेज रहे हैं, वो नहीं दिया यहाँ पे, तो उसके बाद आदर सूचक शब्द, आशीर्वचन इत्यादि। अपने से छोटा होगा तो क्या लिखेंगे? शुभाशीष, ठीक है। ये है सस्नेहम नमस्ते, ये अपने मित्र के प्रति पत्र लिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। अत्र डैश तत्रास्तु, यहाँ आगे खाली स्थान छोड़ा है, तत्रास्तु वहां भी होवे, मतलब यहाँ कुशल हूँ और उम्मीद करता हूँ कि वहां आप भी कुशल होंगे। तो क्या पे आएगा यहाँ पे, कौन सा शब्द यहाँ पे आएगा? अत्र कुशलम तत्रास्तु, अर्थात यहाँ सब ठीक है और उम्मीद करता हूँ कि वहाँ आप भी ठीक ही होंगे, ठीक है। इसको नोट कर लेंगे। अब आगे चलेंगे, यहाँ पे हमने भरा अत्र कुशलम, ठीक है, कौन सा शब्द भरा हमने यहाँ पे? कुशलम, अत्र कुशलम तत्रास्तु, ये जो कुशलम हमारे पास शब्द शब्द यहाँ पे दे रखा है, इसको हमने यहाँ पे भरा। <clears throat> अगला है अद्य मया तब पत्रम प्राप्तम, आज मुझे तुम्हारा पत्र मिला। डैश तब रुचिम ज्ञात्वा अहम प्रसन्ना भवम, और उसमें तुम्हारी रुचि को जान करके मैं बहुत खुश हुआ। किसमें जान करके? तो जिसमें जान करके उसमें सप्तमी होनी चाहिए, वो लिखा है यहाँ पे संस्कृत विषय। किस विषय में? संस्कृत के विषय में तुम्हारी रुचि को जान करके। तो यहाँ पे क्या भरेंगे हम नंबर टू पर, संस्कृत विषय। मित्र अद्य अहम <clears throat> अपि संस्कृत भाषा विषय अपठम, आज मैंने भी संस्कृत भाषा के बारे में पढ़ा, लेकिन जगह खाली छोड़ी गई है। कहाँ पढ़ा?
आधारो अधिकरणम, यहाँ पे सप्तमी विभक्ति लगेगी, जिसमें पढ़ा, किसमें पढ़ा, नीचे लिखा ये स्वपुस्तके, कहाँ पे पढ़ा था, स्वपुस्तके, तो नंबर तीन में आएगा अपनी पुस्तक में मैंने संस्कृत भाषा के बारे में पढ़ा। संस्कृत भाषा विश्वस्य भाषा अस्ति, संस्कृत भाषा विश्व की भाषा है, तो भाषा है, यहाँ जगह खाली छोड़ी गई, यहाँ पे क्या आएगा, विशेषण आएगा। विश्व की कैसी भाषा है, अच्छी है, बुरी है, बड़ी है, छोटी, क्या है, कैसी है, तो यहाँ पे हमारे पास विशेषण दिया गया है प्राचीनतमा। कैसी भाषा है यह, प्राचीनतमा माने सबसे प्राचीन, विश्व की सबसे प्राचीन भाषा है संस्कृत भाषा। तो यहाँ पे भाषा जो है आकारांत स्त्रीलिंग है, तो यहाँ पर भी प्राचीनतमा क्या है, आकारांत स्त्रीलिंग ही है। अस्य, बस यही मैच करना होता आपने। अस्या साहित्यम अति अस्ति, इसका साहित्य बहुत ही है, बहुत ही है क्या, अच्छा बुरा छोटा बड़ा इत्यादि, तो क्या है इसका साहित्य, विशाल। यहाँ पे लिखा है ना विशालम, तो हम यहाँ पे क्या भरेंगे, विशालम। इसका साहित्य कैसा है, बहुत ही बड़ा है। अस्या विशाला अद्वितीय अस्ति, इसका विशाल अद्वितीय है। क्या है अद्वितीय, विशाल। देखो यहाँ पे विशेषण दिए गया है, यहाँ पर भी विशेषण दिए गया है, लेकिन विशेषी नहीं दिए गए। तो विशेषी किसकी तारीफ हो रही है, इसका विशाल अद्वितीय है। क्या है अद्वितीय, तो वो है शब्दकोश। क्या अद्वितीय है, शब्दकोश। तो यहाँ पे क्या भरेंगे हम, शब्दकोश। <clears throat> अगला है संस्कृत भाषायाम मानव जीवनोपयोगी ना, यहाँ विसर्गे भी आएंगी साथ में, मानव जीवनोपयोगी ग्रंथा अपि सन्ति। संस्कृत भाषा में मानव जीवनोपयोगी ग्रंथ भी हैं। कैसे ग्रंथ हैं, मानव जीवनोपयोगी, लेकिन एक और विशेषण की जगह यहाँ पे छोड़ी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे एक और विशेषण कौन आएगा, विज्ञान संबंधी ना, ये जो लगा हुआ है यहाँ पर, ठीक है, कि ये संस्कृत भाषा में विज्ञान संबंधी और मानव जीवनोपयोगी ग्रंथ भी हैं। तो क्या आ गया यहाँ पे, विज्ञान संबंधी ना। आगे है अधुना वैदेशिक विद्वांसः अपि, आजकल विदेशी विद्वान भी, ठीक है, यहाँ पे ये जो विद्वांस है इसके बाद जगह खाली छोड़ी गई है, इस यहाँ पे कुछ नहीं भरा जाएगा, ठीक है, यहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा हमारे पास, इसको हम छोड़ देंगे ऐसे ही। आजकल विदेशी विद्वान भी, जहां हमारे पास संख्या दी गई बस उसको भरेंगे। यहाँ पे नंबर एट पर क्या आएगा देखेंगे, महत्व स्वीकुर्वन्ति, अधुना आजकल बोलते हैं जो विदेशी विद्वान हैं वे भी महत्व स्वीकारते हैं, किसका, काके की षष्ठी। तो षष्ठी कहाँ पे, संस्कृतस्य, माने किसका महत्व स्वीकारते हैं वो, संस्कृत का। तो नंबर आठ पे क्या भरा जाएगा हमारे पास, संस्कृतस्य, ठीक है। अगला है अतः अहम कथयामि, अतः मैं कहता हूँ, यत कि त्वम तुम मनोयोगेन मन लगा करके संस्कृत भाषा या कुरु, संस्कृत भाषा का करो, क्या करो, अध्ययनम, अर्थात अध्ययन करो। तो ये यहाँ पे आएगा ऊपर, ठीक है, अध्ययनम कुरु नंबर नौ पे। अगला है मातरम पितरम च मम डैश निवेद्यतु, माता पिता को निवेद निवेदित करें या माता पिता को कहें, क्या कहें? प्रणामान, माने माता पिता को मेरा आप प्रणाम कहें। तो ये आएगा दसवें नंबर पर, ठीक है। आदरर्थे बहुवचन, तभी यहाँ प्रणाम लिखा हुआ मैंने पहले ही आपको क्लियर कर दिया था। तब मित्रम तुम्हारा मित्र रजतः, जो नाम होता है भेजने वाले का वो सबसे नीचे आता है और उसका संबंध क्या है वो इधर आता है, ठीक है। और यहाँ की जो बात थी, यहाँ आदर सूचक शब्द रहता है, इससे ऊपर क्या आता है, जिसको आप भेज रहे हैं उसका नाम आता है। यहाँ नहीं दे रखा है, अलग बात है, लेकिन अगर होगा तो यहीं पे वो आएगा, ठीक है। इसी प्रकार से जो है पत्र को पूरा किया जाता है, पत्र पूर्ति का यही नियम रहता है। फिर से एक बार ध्यान से देख लें, जहां से भेजा गया उस जगह का नाम, तत्पश्चात जिसको भेजा गया उस व्यक्ति का नाम, तत्पश्चात आदर सूचक शब्द, उसके बाद विवरण, इसमें हम देखेंगे कर्ता, क्रिया, विशेषण, विशेष्य, ठीक है, इस तरह से इस, इसको भरेंगे। फिर उसके बाद भेजने वाले का संबंध और उसका नाम, ये दोनों इस तरह से इसमें रहते हैं। और इस पत्र को आप अपनी अपनी अभ्यास पुस्तिकाओं पर भी लिख लें, आपकी बुक पर ही दे रखा है पत्र, वहां पर भी आप इसे पूरा कर सकते हैं। इति ओम शम।